Welcome दोस्तों, स्वागत है आपको हमारी चैनल Dream High Academy पर। और हमने आपसे कहा था कि हम आपको तमाम नोट्स प्रोवाइड करेंगे और आज हमने ज्योग्राफी को स्टार्ट किया है, शुरू किया है। और ज्योग्राफी के जो सेक्शंस हैं वो मुख्तलिफ है, क्लाइमेट अलग है, लेक्स अलग है, क्रॉप्स अलग है, एग्रीकल्चर अलग है, इंडस्ट्रीज़ अलग है। तो हमें ज्योग्राफी को पहले शुरुआत करनी है, हमें बेसिक्स पढ़ना है हमें थोड़ा सा। तो पहले हम देखेंगे कि ज्योग्राफी में सबसे इम्पोर्टेंट आपको क्या नज़र आ रहा है। यहाँ पे जो मैंने ऊपर लिखा है कि ऑल are very important questions. जी हाँ, इस चीज़ को आप ज़रूर याद रखिएगा कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किस लिहाज से है, किस हद तक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। India is the seventh largest country in the world with an area of 3287263 square kilometers. ठीक है, यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक है, यहाँ तक तो मान लेते हैं कि आपको ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी याद रखने में। India is the seventh largest country. जी हाँ, क्योंकि क्या होता है कि हमें पता है कि हम अगर लैंड के हिसाब से अगर देखेंगे एरिया के वाइज से इंडिया बहुत बड़ी एक कंट्री है, सेवन्थ इन द लार्जेस्ट। ठीक है, विच इज़, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है, विच इज़ 2.42% ऑफ वर्ल्ड्स एरिया। जी हाँ, वर्ल्ड का जो टोटल एरिया है ना उसका 2.42% कवर करता है इंडिया। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे भी ये क्वेश्चन आपको ज़रूर पता होगा और ज़्यादातर लोगों को पता ही होगा, अगर ना भी पता हो तो चले चलिए हम रिकेप कर लेते हैं इसको। India is the second most populous country in the world after China. जी हमें पता है कि चाइना के बाद इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो ज़्यादा है, तो चाइना फर्स्ट पहले नंबर पे है, उसके बाद इंडिया दूसरे नंबर पे है। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने ऊपर ही लिखा था कि इम्पॉर्टेंट सभी है ये, लेकिन इंडिया शेयर्स, जी हाँ, longest boundary with Bangladesh and shortest boundary with Afghanistan. ये क्वेश्चन हमेशा ही पूछा जाता है। देखिए ये लगते तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, लेकिन आते यही क्वेश्चन हो, चाहे वो jkssb का एग्जाम हो, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, आप कोई भी एग्जाम उठा के देखो, आप आप देखोगे कि सादा ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि हमें लगता है कि हमें पता है, लेकिन हमें पता नहीं होते। India shares longest boundary with Bangladesh. हम अगर अगर इंडिया का मैप अगर रखेंगे सामने, मान लो ये इंडिया का मैप है, तो हमने यहाँ पे बनाएंगे ऐसे, ये इंडिया का मैप मान लेते हैं, ये जे एंड के है। हम यहाँ पे फिर खुद ही एज्यूम कर लेते हैं कि इस कंट्री के साथ इतनी बाउंड्री होगी, इस कंट्री के साथ इतनी बाउंड्री होगी, इस कंट्री के साथ इतनी बड़ी, खुद ही हम लोग मान लेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता है। तो उसके लिए क्या करना है कि यहाँ पे ये याद ज़रूर रखिएगा कि लॉन्गेस्ट बाउंड्री किसके साथ है, बांग्लादेश के साथ, और शॉर्टेस्ट बाउंड्री किसके साथ है, अफगानिस्तान के साथ। जी हाँ, बिल्कुल ये क्लियर हुआ यहाँ तक। उसके बाद चलिए हम आगे चलते हैं और पढ़ते हैं।
कि इंडिया का जो है, in India the Tropic of Cancer, जी हाँ, Tropic of Cancer 23.5 degree north latitude passes eight states. Eight states, please remember the name of these eight states. These eight states are Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura and Mizoram. जी हाँ, एट स्टेट्स कौन कौन से हैं? G R Gujarat, M C Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़। जी हाँ, G R Gujarat and Rajasthan, M C Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़, जे डब्ल्यू झारखंड और West Bengal, T M Tripura and Mizoram. ये क्वेश्चन 2016 का जो प्रीलिम्स केस का एग्जाम था उसमें पूछा, पूछा गया था। जी हाँ, 2016 का जो मे केस का जो प्रीलिम्स एग्जाम था उसमें पूछा गया था। भले ही वो एग्ज़ाम 2016 में नहीं हुआ क्योंकि हालात यहाँ पे साजगार नहीं थे, और 2017 में वो एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया। तो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हमेशा ही, इनको नेग्लेक्ट आप ज़रूर मतलब कभी नहीं कीजिएगा। हम सोचते हैं कि हमें इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, लेकिन क्वेश्चंस आखिर एक दो क्वेश्चंस यहाँ से निकल के आते ही आते हैं, तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात बन जाती है कि हमें इन चीज़ पर भी नज़र रखनी होगी। अब ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या चीज़ है, देखिए मान लो ये इक्वेटर है, ये वाला इक्वेटर है, ठीक है, east west north and south. जी हाँ, ये जो लाइन है ये लाइन क्रॉस करती है एट स्टेट्स को, and this line is called Tropic of Cancer. जी हाँ, Tropic of Cancer and this line is called Tropic of Capricorn. चलिए उतना डिटेल में हमें जाना नहीं है, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए कि ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या है। यहाँ पे 23.5 डिग्री नॉर्थ पे ही ये। तो ये रहा आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था जो भी केएस के एग्जाम में पूछा गया है। उसके बाद इंडिया के लैंड नाइबर्स कौन कौन से हैं, सबको पता होगी कि and Pakistan, Afghanistan, China, Nepal, Bangladesh, Bhutan and Myanmar. लेकिन याद रखने की ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है। कभी कभार हम भूल जाते हैं कि नेपाल है कि या नहीं है, क्योंकि नेपाल का आपको पता है कि बाउंड्री कहाँ से कहाँ तक है, नेपाल दूसरे साइड में है, लेकिन yes it shares with boundaries with Nepal also. So that's important for everyone to note down कि लैंड नेबर्स कौन कौन से हैं इंडिया के। लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन, मैंने अभी आपको कहा था कि हमें मैप को काफ़ी ज़रूर हमें ध्यान में रखना है मैप को। ये मैप मैंने पहले से बनाया था अभी, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सी जगह कम है तो मान लेते हैं ये इंडिया का मैप है और यहाँ पे ये जो गुजरात है, ये वाला पोर्शन गुजरात का है। यहाँ पे जो ये एरिया है, यहाँ पे सी है, बाहर से ओशन है, तो ये ओशन का जो भी इसी को कोस्टल लाइन कहा जाता है। तो इस सबसे लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन किस स्टेट के साथ है? गुजरात के साथ। किस स्टेट के साथ है? गुजरात के साथ। इस चीज़ को याद रखिएगा। एंड लॉन्गेस्ट कोस्टल लाइन कौन सी स्टेट में है? विथ गुजरात। गुजरात की जो कोस्टल लाइन है वो सब स्टेट से ज़्यादा है। अब क्वेश्चन उसके बाद एक और स्टेट्स और सॉरी इंडियन जो इंडिया और उसके जो नेबरिंग स्टेट्स है उसके साथ देखते हैं हम कि कौन कौन सी स्टेट्स किस मुल्क के साथ कितनी बाउंड्री शेयर करता है। तो चलिए चलिए पहले हम पढ़ लेते हैं अफ़गानिस्तान। जी हाँ, ऊपर एक क्वेश्चन हमने अभी बताया था आप लोगों से कि अफ़गानिस्तान जो है वो यहाँ पे शॉर्टेस्ट, जी हाँ, शॉर्टेस्ट बाउंड्री किसके साथ है? अफ़गानिस्तान के साथ। ये याद रखिएगा, तभी यहाँ पे आपको ये क्लियर हो जाएगा। मैंने पहले कंट्री को लिया है यहाँ पे अफ़गानिस्तान। अफ़गानिस्तान की बाउंड्री जे एंड के के साथ है सिर्फ, जी हाँ, जे एंड के के साथ है अफ़गानिस्तान की बाउंड्री, बाकी किसी स्टेट के साथ इनका कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद हम चाइना की बात करेंगे। जाहिर सी बात है हमने पढ़ा भी है जे एंड के में चाइना का जो कुछ स्टैंड ऑफ था लद्दाख में, यानी लद्दाख आपको खुद ही याद रहेगा कि लद्दाख जो है जे एंड के और जे एंड के में ही पड़ता है लद्दाख। ये चाइना टच कर, चाइना की बाउंड्री जो है वो जे एंड के के साथ भी टच करती है, उत्तराखंड के साथ भी टच करती है, हिमाचल प्रदेश के साथ भी टच करती है, सिक्किम के साथ भी टच करती है और आंध्र प्रदेश। देखो, sorry Arunachal Pradesh, this is not Andhra Pradesh, this is Arunachal Pradesh, AP is Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh सबको याद होगा क्योंकि स्टैंड अप यहाँ ये ये एपी भी न्यूज़ में होता है, सिक्किम भी न्यूज़ न्यूज़ में होता है, उत्तराखंड भी न्यूज़ में होता है, क्योंकि चाइना और वहाँ पे जो चाइनीज़ ट्रूप्स और इंडियन ट्रूप्स के बीच में आपस में वो रहता है स्टैंड ऑफ, जिसको बॉर्डर डिस्प्यूट भी कहा जाता है। उसके बाद नेपाल का, इस साल नेपाल के साथ भी कुछ बॉर्डर डिस्प्यूट हुआ था। Nepal shares boundaries with UP, Uttarakhand, Bihar and Paschim Bengal, Sikkim. कितनी स्टेट्स आ गई? एक, दो, तीन, चार, पाँच। यानी अब तक नेपाल ने पाँच स्टेट्स के पाँच स्टेट्स के साथ टच करता है। जो नेपाल कंट्री है पाँच स्टेट्स के साथ टच करती है। उसके बाद पाकिस्तान इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ से भी आ सकते हैं। पा, पाकिस्तान गुजरात के साथ, राजस्थान के साथ और पंजाब के साथ। पंजाब का तो वाघा बॉर्डर आपको सबको पता है और जे एंड के के साथ तो है ही है।
उसके बाद मैंने ये दो चार क्वेश्चन जो है वो लेके इसलिए आया हूँ ताकि ये बिल्कुल याद नहीं रहते। इनकी लिस्ट तो बहुत बड़ी है, इनकी लिस्ट बहुत ज़्यादा है, इनकी लिस्ट मान लो ये हंड्रेड तक होंगे, लेकिन क्या है कि अगर हम थोड़ा थोड़ा करके अगर हम पढ़ेंगे इन चीज़ों को पाँच दस दस करके तो हमें ये रिकैप कर सकते हैं, हम इनको हम रिटेन कर सकते हैं, हम हमारे जहन में ये मेमोराइज़ कर सकते हैं हम, ठीक है। तो longest river in India is the Ganga, ठीक है। लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा है? द गंगा। उसके बाद the longest dam is Hirakud dam Odisha. Always asked question, the longest dam is Hirakud dam Odisha. ये कहाँ पे, किस स्टेट में है? ओडिशा में। और लॉन्गेस्ट डैम का नाम क्या है? हीराकुड डैम। उसके बाद the longest river bridge question पूछा जा सकता है। The longest river bridge is Mahatma Gandhi Setu bridge Patna Bihar. जी हाँ, it is in Patna Bihar. उसके बाद the longest sea beach, longest sea beach कहाँ पे है? मरीना बीच चेन्नई। जी हाँ, मरीना बीच चेन्नई में। तो लॉन्गेस्ट सी बीच कहाँ पे है? मरीना बीच चेन्नई। पहला क्वेश्चन मैंने पूछा था, आप पहला क्वेश्चन था, उसके बाद देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन था the longest river in India is the Ganga, ठीक है। The longest dam in is Hirakud dam Odisha. The longest river bridge is Mahatma Gandhi Setu bridge Patna Bihar. और the longest sea beach is Marina beach Chennai. उसके बाद ये वाला question, the largest saline water lake is Chilka lake Odisha. Odisha का नाम दो बार आया, तो कैसे आ गया? एक तो डैम में आ गया और एक तो लेक में आ गया। The longest dam is Hirakud dam Odisha और the largest saline water lake is Chilka lake Odisha. जी हाँ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये आज का लेक्चर पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ कि मैं और भी ज़्यादा आपके जो उम्मीदें हैं उस पर खड़ा उतरूँ और आपके लिए अच्छा सा अच्छा मटेरियल लेके आऊँ। इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को। Thank you.